Welcome to Tez Education दोस्तों, आज हम आपको 20 महत्वपूर्ण प्रश्न उपलब्ध कराने जा रहे हैं। और मित्रों, आप हमारी हर क्लास का PDF डाउनलोड कर सकते हैं और PDF डाउनलोड करने के लिए आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लें। इसी के साथ साथ आप अब ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी दे सकते हैं। आपको केवल गूगल पर सर्च करना होगा Tez Education dot net. सबसे पहला प्रश्न है आज का कि मानव निर्मित या फिर मानव जनित आपदा का उदाहरण इनमें से कौन सा है? और ये प्रश्न दोस्तों MPTET 2011 में पूछा गया है। सबसे पहला विकल्प है कि भूकंप, सुनामी, रासायनिक आपदा या फिर भूस्खलन, इनमें से कौन सा है जो मानव निर्मित या मानव जनित आपदा है? ऐसी आपदा जो मानव ने पैदा कर दिया या मानव के कारण होती है। तो भैया जी रासायनिक आपदा जो रहती है वो मानव निर्मित आपदा है। इसके अलावा भूकंप, सुनामी और भूस्खलन ये प्राकृतिक आपदाएं होती हैं। Is that clear? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि भोपाल गैस आपदा के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है? सबसे पहला विकल्प methyl isocyanide, methane, carbon monoxide या फिर ये सभी। इसका सही जवाब है मिथाइल आइसोसाइनाइड। ओके, अगला प्रश्न है कि समुद्री प्रदूषण के कारण नष्ट हो रहे हैं क्या? भूमध्य रेखीय वन, पतझड़ वन, कोड़धारी वन, मैंग्रोव वन। तो दोस्तों समुद्री प्रदूषण के कारण नष्ट हो रहे हैं mangrove one. Okay, option D इसका सही जवाब है। प्रश्न है कि जब जल बाष्प वायुमंडल में अवक्षेपित अर्थात संघनित होकर द्रव के रूप में पृथ्वी पर गिरती है तो उसे क्या कहते हैं? बादल, वर्षा, बर्फ या जल बाष्प। इसका सही जवाब होगा मित्रों इसे हम वर्षा कहते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक 45 कि पिघले हुए मैग्मा से निर्मित चट्टान कौन सी है? आग्नेय, अवसादी, रूपांतरित या इनमें से कोई नहीं। तो पिघले हुए मैग्मा से निर्मित चट्टान है मित्रों आग्नेय। अगला प्रश्न है इनमें से कौन एक पर्यावरण समस्या नहीं है? सबसे पहला विकल्प जल का विनाश, जल का संरक्षण, वनों की कटाई, भूमि अपरदन। तो इनमें से एक पर्यावरण समस्या नहीं है दोस्तों, वो है जल का संरक्षण। ये पर्यावरण समस्या नहीं है, बल्कि जल का दुरुपयोग करना, वनों की कटाई करना और भूमि अपरदन या क्षरण करना, ये पर्यावरण समस्या में शामिल है। अगला प्रश्न है कि पर्यावरण जागरूकता को बढ़ाना, बढ़ावा देने के उद्देश्य से निम्न में से कौन सी प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है? तो पर्यावरण जागरूकता को बढ़ाने के लिए निम्न में से आयोजन किया जाता है ग्रीन ओलंपियाड का। ओके, इसका तो भाई ये आप हमेशा याद रखिएगा, ग्रीन ओलंपियाड का आयोजन क्यों किया जाता है? पर्यावरण के प्रति लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए। अगला प्रश्न है कि पर्यावरण अपघटन के कारण उत्पन्न होने वाले परिणामी खतरों में क्या शामिल है? तो पर्यावरण अपघटन के कारण उत्पन्न होने वाले परिणामी खतरों में शामिल है मित्रों क्या? बाढ़ और सूखा। प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा राज्य इंदिरा गांधी नहर परियोजना से लाभान्वित हुआ है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना से लाभान्वित होने वाला राज्य है मित्रों राजस्थान। प्रश्न है कि जल प्रदूषण अथवा जल जनित रोगों का एक उदाहरण निम्न में से कौन सा है? इसका सही जवाब है मित्रों अतिसार। प्रश्न है कि भारत में बाढ़ संबंधी चेतावनी जारी कौन करता है? तो मित्रों भारत में बाढ़ संबंधी चेतावनियां जारी की जाती हैं केंद्रीय जल आयोग के द्वारा, सिंचाई और बाढ़ नियंत्रण विभाग के द्वारा, जल संसाधन विभाग के द्वारा। ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। प्रश्न है कि उच्चतम न्यायालय ने सरकार को निर्देशित किया है कि यमुना के जल की गुणवत्ता कम से कम ग्रेड सी स्तर तक बनाएं, जिससे उसे लोगों के पीने योग्य बनाकर उपलब्ध कराया जा सके। इस कथन का, इस कथन के अनुसार ग्रेड सी स्तर का अर्थ क्या है? तो इस कथन के अनुसार ग्रेड सी का अर्थ है औसत दर्जे का प्रदूषित जल। प्रश्न है कि भूकंप की तरंगों को निरूपित करता है कौन? सिस्मोग्राफ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, टोमोग्राफ या फिर पॉलीग्राफ। तो इसका सही जवाब है कि भूकंप की तरंगों को निरूपित करता है सिस्मो भैया, ओके, सिस्मोग्राफ। अगला प्रश्न है कि भारत के किस क्षेत्र में अधिकतम भूस्खलन की घटनाएं होती हैं? तो भारत में अधिकतम भूस्खलन की घटनाएं होती हैं हिमालयी क्षेत्र में। प्रश्न है कि जल संग्रहण के संबंध में वहाँ की क्षेत्रीय भाषानुसार कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर जो युग्म है वो सुमेलित नहीं है, वो है कर्नाटक कांदी। इसके अलावा राजस्थान खड़ीन, बिहार आहार, तमिलनाडु एरिस बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है कि स्मॉग या धुंध बनता है कैसे? तो स्मॉग अर्थात धुंध बनता है धुएं और कोहरे से। प्रश्न है कि ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है कैसे? फोन में, डेसी में, डेसिबल में या फिर डेसीमल में? तो ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है मित्रों डेसिबल में। ऑप्शन सी इसका सही जवाब। प्रश्न है कि निम्न में से कौन पर्यावरण के लिए हानिकारक है? कागज, कपड़ा, धातु या प्लास्टिक? तो पर्यावरण के लिए हानिकारक है मित्रों कौन? प्लास्टिक। प्रश्न है कि वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस कौन सी है? तो हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस है एच टू एस। प्रश्न है कि बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका सही जवाब है असम। बिहू भारत के असम का लोक नृत्य है।